नमस्कार दोस्तों, जिस तरह से south china sea में अमेरिकी नेवी और Chinese Navy में टकराव हो रहा है, क्या वैसा ही बर्फीले barents sea में Russia और American navy के बीच शुरू होने वाला है? क्यों American navy 30 वर्षों बाद इस इलाके में वापस आने को मजबूर हो गई? साथ ही इस वीडियो में अब तक के दो सबसे महंगे military crashes के बारे में जानेंगे, जिनमें से एक नुकसान Russia को हुआ तो दूसरा America को। ये सारी डिटेल्स जानेंगे इस वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है amit और मैं स्वागत करता हूं आपका amit updates चैनल पर। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बात करते हैं आर्कटिक रीजन की। चारों तरफ बर्फ ही बर्फ, बेहद ठंडा मौसम, तेज बर्फीली हवाएं। Russia के नॉर्थ का वो हिस्सा जहां 30 वर्ष पहले तक काफी अमेरिकी जहाज आते थे, लेकिन फिर हाई कॉस्ट और कम रिसोर्सेज के कारण आना बंद कर दिया। लेकिन अब अचानक इस आर्कटिक सर्कल का महत्व काफी बढ़ने लग गया है और अब आर्कटिक सर्कल के ही barents sea में अमेरिकी व नेटो देशों के ताकतवर डिस्ट्रॉयर जहाज लगातार अपनी गतिविधियां बढ़ा रहे हैं। कुछ समय पहले अमेरिकी aircraft carrier Harry S Truman भी इस इलाके में नेवल एक्सरसाइज के लिए लाया गया था। barents sea Russia की कोस्ट लाइन से लगता हुआ सागर है। अब सवाल उठ रहा है कि इतने बर्फीले इलाके में अमेरिकी नेवल शिप्स क्या कर रहे हैं? पहले के समय में इस इलाके में ज्यादातर हिस्सा बर्फ से जमा होने के कारण अमेरिकी जहाज यहां नहीं आ पाते थे। अमेरिकी नेवी के पास केवल दो ही ऐसे जहाज हैं जो बाकी जहाजों के लिए बर्फ को काटकर रास्ता बना सकते हैं और उन दो जहाजों में से भी एक ही वर्किंग है, इसलिए अमेरिकी नेवी को दूर ही रहना पड़ता था। वहीं Russia के पास ऐसे 20 से भी ज्यादा आइस कटर जहाज मौजूद हैं और इनमें से कई न्यूक्लियर पावर्ड होने के कारण बेहद ही ताकतवर हैं। अमेरिकी नेवी की बढ़ती हुई एक्टिविटी का सबसे बड़ा कारण है Russia की पावरफुल, स्टेल्थी व बड़ी सबमरीन्स को ट्रैक करना। russian navy के पास अमेरिकी नेवी जितने फ्रीगेट्स व डिस्ट्रॉयर जहाज नहीं हैं, लेकिन जब दोनों देशों की सबमरीन्स की बात की जाती है तो बाजी पूरी तरह से पलट जाती है। Russia के पास काफी संख्या में nuclear powered submarines हैं जिन पर पावरफुल बैलिस्टिक मिसाइल्स के अलावा लॉन्ग रेंज वाले टॉर्पीडोज भी लगे हैं। मौजूदा समय में Russia के पास सत्तर, सेवेंटी सबमरीन्स हैं जिनमें ज्यादातर न्यूक्लियर पावर्ड होने के कारण अनलिमिटेड रेंज वाली हैं। उनके पास Akula class, Delta class, Yasen class, Oscar class, Typhoon class व बेरेई क्लास की एक से एक बड़ी, ताकतवर, तेज व स्टेल्थी सबमरीन मौजूद हैं।
ऐसी ताकतवर सबमरीन्स एक पूरे अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियर फ्लीट को आसानी से एलिमिनेट कर सकती हैं। इसलिए यह बेहद जरूरी हो गया था कि अमेरिकी नेवी इन russian submarines की हर एक्टिविटी को लगातार ट्रैक करता रहे। बर्फ के काफी नीचे छुपी बेलगोरोड जब 600 किलोमीटर दूर से ही न्यूक्लियर ताकत वाले अंडर वाटर ड्रोन्स को अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियर फ्लीट पर लॉन्च कर देगी तो इससे बचना बेहद ही मुश्किल होगा और America ऐसे किसी भी हालात को पैदा होने से पहले ही उसे ट्रैक करना चाहेगा। दूसरा बड़ा कारण है इस इलाके को Russia द्वारा शिपिंग रूट बनाना। चाइना ने रशियन सपोर्ट से इस इलाके से होते हुए अपने बड़े-बड़े शिपिंग जहाजों को यूरोप में भेजना शुरू कर दिया है। यह रूट दूसरे रूट के मुकाबले 40% छोटा है, यानी चाइना अपना सामान जल्दी भेज सकेगा। लेकिन समस्या है पानी पर जमी बर्फ। इसी को भांपते हुए Russia ने इतने सारे आइस ब्रेकर बना लिए हैं ताकि इस शिपिंग रूट को लगातार ऑपरेशनल रख सके। इसके बदले में Russia यहां से गुजरने वाले जहाजों से फीस वसूलता है। यह एक तरह का टोल टैक्स है जो रशियन इकोनॉमी को काफी फायदा पहुंचा सकता है। लगातार ग्लोबल वार्मिंग की वजह से अब कम बर्फ जमा हो रही है, इसलिए इस रूट से शिपिंग जहाजों की संख्या बढ़ती ही जा रही है। इन जहाजों में क्या जा रहा है, कहां जा रहा है, यह सब ट्रैक करना America के लिए बेहद मुश्किल हो जाएगा। America जैसे south china sea में फ्रीडम ऑफ नेविगेशन के नाम पर अपने नेवल शिप्स को भेज देता है, वैसा ही फ्रीडम ऑफ नेविगेशन इस इलाके में बर्फ की वजह से नहीं कर सकता है। और जितनी ज्यादा रशियन और चाइनीज एक्टिविटी बढ़ती जाएंगी, उतने ही चैलेंजेस America के सुपर पावर वाले रुतबे के सामने खड़े होते जाएंगे। अब America अपने शॉर्टकमिंग्स को पूरा करने के लिए छह नए आइस ब्रेकर्स बनवा रहा है। उनमें भी तीन बेहद पावरफुल होंगे। इससे America हर जगह पहुंचकर अपनी प्रेजेंस, अपनी ताकत व अपने रुतबे को दिखा सकेगा। तीसरा बड़ा कारण है इस क्षेत्र का मिनरल रिच होना। 2017 में रशियन प्रेसिडेंट मिस्टर पुतिन ने इस आर्कटिक रीजन में 30 ट्रिलियन डॉलर, 30 ट्रिलियन डॉलर की कीमत के मिनरल्स के होने की जानकारी दी थी। यहां पर कच्चा तेल यानी पेट्रोलियम भी निकलता है। पहले के समय में काफी मोटी बर्फ जमा होती थी, तो ऐसे में यहां से मिनरल्स व पेट्रोलियम को निकालना बेहद महंगा पड़ता था। लेकिन अब ग्लोबल वार्मिंग की वजह से बर्फ कम होती जा रही है। ज्यादा बड़ी व ताकतवर मशीन्स बन चुकी हैं, जिनसे अब इन कीमती मिनरल्स की माइनिंग सस्ती दर पर की जा सकती है। America इस 30 ट्रिलियन डॉलर की कीमत के मिनरल्स पर Russia का एक छत्र कंट्रोल होते हुए नहीं देख सकता है।
इससे Russia बेहद अमीर हो जाएगा। Russia के पास वैसे ही बहुत पावरफुल मिलिट्री है और अगर इतने पैसे Russia के पास आ गए तो फिर Russia को रोक पाना लगभग इम्पॉसिबल जैसा हो जाएगा। इसी कारण America लगातार कोशिश कर रहा है कि इन मिनरल्स का एक बड़ा हिस्सा अपने कंट्रोल में ले सके। दोस्तों, इन तीन कारणों के अलावा America इस आर्कटिक रीजन में अपने मिसाइल ट्रैकिंग व डिफेंस सिस्टम्स, पावरफुल रडार्स आदि को इंस्टॉल करना चाहता है ताकि Russia या चाइना से संभावित लड़ाई में America एडवांटेज की पोजीशन हासिल कर सके। दोस्तों, वीडियो के दूसरे भाग में बात करते हैं उन दो बड़े क्रैशेस की जिन्होंने सबसे महंगे मिलिट्री इक्विपमेंट को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर दिया। पहले बात करते हैं उस अमेरिकन एयरक्राफ्ट की जिसकी कीमत दो बिलियन डॉलर से भी ज्यादा है, यानी लगभग 25 F-35 fighter jets की कीमत का एक B-2 spirit aircraft ही बन पाता है। ऐसा क्या खास है इस एयरक्राफ्ट में? यह B-2 spirit aircraft 11,000 kilometre तक नॉन स्टॉप उड़कर जा सकता है और 23,000 किलोग्राम तक के घातक मिसाइल्स, जिनमें न्यूक्लियर मिसाइल्स भी शामिल हैं, उन्हें दुश्मन के इलाके में अंदर तक घुसकर सही ठिकाने पर गिराकर वापस आ सकता है। और खास बात यह है कि दुश्मन को इसकी मौजूदगी का पता भी नहीं चलता है, यानी यह बेहद स्टेल्थी एयरक्राफ्ट है। इसकी स्टेल्थ पर America को इतना भरोसा है कि इस B-2 spirit aircraft में खुद पर लॉन्च की गई किसी भी मिसाइल से बचने के लिए कोई काउंटर मिसाइल या सिस्टम नहीं लगाए गए हैं। यह मात्र 1000 किलोमीटर पर आवर की मैक्सिमम स्पीड से उड़ सकता है और इसमें हथियारों के लिए F-35 व F-22 जैसे फाइटर जेट्स की तरह दो इंटरनल बे मौजूद होती हैं। अब बात करते हैं इतने महंगे और क्लासिफाइड एयरक्राफ्ट के क्रैश की। तो 2008 में एंडरसन एयरबेस से उड़ान भरते ही एक B-2 spirit aircraft crash हो गया। B-2 spirit की स्टेल्थी आउटर कोटिंग को बचाए रखने के लिए इसे एयर कंडीशन्ड हैंगर में रखा जाता है, लेकिन उस दिन तेज बारिश में इसके एक सेंसर ने मालफंक्शन करना शुरू कर दिया। नतीजा यह हुआ कि एयरक्राफ्ट सही स्पीड पर पहुंचे बिना ही 30 डिग्री के एंगल पर ऊपर की ओर उठ गया। दो बिलियन डॉलर का B-2 spirit पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो गया। हालांकि इसके पायलट समय पर ही इजेक्ट करने में सफल रहे। 2010 में भी इसी एयरबेस पर एक और B-2 spirit में आग लग गई। 18 महीनों तक रिपेयर का काम चलता रहा ताकि इसे वापस America तक उड़ाया जा सके। वहां भी लगभग डेढ़ वर्ष तक इसकी रिपेयर व मेंटेनेंस होती रही, तब जाकर यह पूरी तरह से काम करने योग्य बन सका। दोस्तों, इसी तरह का एक बेहद महंगा नुकसान Russia को भी उठाना पड़ा। kursk submarine, जो ऑस्कर क्लास की nuclear powered submarines थी, वह 12 अगस्त सन 2000 में उसी barents सागर में डिस्ट्रॉय हो गई थी, जिस सागर में अब America इतना इंटरेस्ट दिखा रहा है।
इस बेहद ताकतवर सबमरीन में बहुत सारी न्यूक्लियर पावर्ड क्रूज मिसाइल्स के अलावा एक पावरफुल न्यूक्लियर रिएक्टर भी लगा था। हुआ यह कि सन 2000 में russian navy एक बेहद बड़ी नेवल एक्सरसाइज कर रही थी। इसी दौरान यह 19,000 टन वजनी बेहद बड़ी और ताकतवर ऑस्कर क्लास की सबमरीन भी पार्टिसिपेट कर रही थी। लेकिन नेवल एक्सरसाइज के दौरान एक फॉल्टी टॉर्पीडो से हाई टेस्ट पेरोक्साइड लीक होना शुरू हुआ और फिर एक धमाका हुआ। इससे साथ की ट्यूब्स में मौजूद पांच से लेकर सात टॉर्पीडो भी सबमरीन के अंदर ही फट गए। पूरी सबमरीन डिस्ट्रॉय होकर समुद्र की तली पर जा गिरी। कुल 118 क्रू मेंबर्स को अपनी जान गंवानी पड़ी। kursk submarine जो दुनिया की सबसे बड़ी सबमरीन्स में गिनी जाती थी, उस तीन बिलियन डॉलर की सबमरीन का नुकसान russian navy को उठाना पड़ा। गनीमत यह रही कि क्रूज मिसाइल्स सेफ रही, वह न्यूक्लियर रिएक्टर भी ऑटोमेटिकली स्विच ऑफ हो गया, जिस कारण न्यूक्लियर रेडिएशन वाली समस्या नहीं आई। बहुत लंबे समय तक चली एक प्रोसेस के तहत इतनी बड़ी व भारी सबमरीन को बाहर निकाला जा सका। कमेंट सेक्शन में दोस्तों मैं आपकी राय जानना चाहूंगा कि क्या barents sea में अमेरिकी नेवल शिप्स वो दबाव बना सकते हैं जो वे south china sea में अक्सर बना लेते हैं, और क्या Russia 30 ट्रिलियन डॉलर के मिनरल्स व क्रूड ऑयल को इस बर्फीले इलाके से निकाल लें तो क्या वे वास्तव में America से बड़ी महाशक्ति बन सकते हैं? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर रखें। दोस्तों उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।